अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करेंगे source data entry devices क्या होती हैं। हमने देखा था इनपुट्स हमारे पास दो तरह की होती हैं, एक हमारे पास थी डायरेक्ट इनपुट और दूसरी थी हमारे पास इनडायरेक्ट इनपुट। डायरेक्ट इनपुट में हमने देखा था कि ऐसी इनपुट जिसमें हम डाटा सोर्स से कंप्यूटर में डायरेक्टली इंटर करते हैं उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम डायरेक्ट इनपुट कहते हैं। तो वो जो devices जो हमारे पास डायरेक्ट इनपुट के लिए इस्तेमाल होती हैं उन्हें हम source data entry devices भी कहते हैं। हमारे पास दो तरह की source data entry devices होती हैं। नंबर वन पे मेरे पास है scanning devices, सेकंड पे मेरे पास आता है
Audio and video.
Devices. सबसे पहले हम scanning devices को देखते हैं कि हमारे पास कौन-कौन सी scanning devices होती हैं। तो चलें, scanning devices में हमारे पास जो सबसे पहली स्कैनिंग डिवाइस आती है वो है barcode reader. अगर आप मार्केट में जाएं, आप कोई भी प्रोडक्ट को बाय करते हैं तो उस प्रोडक्ट के ऊपर आपको एक कोड नज़र आता है। वो कोड की शेप कुछ इस तरह से होती है, उसके ऊपर आपको ब्लैक कलर की वर्टिकल लाइंस नज़र आएंगी और उसके नीचे कुछ नंबर्स लिखे गए होंगे। ये जो कोड होता है जो वर्टिकल लाइंस में होता है इसे हम barcode कहते हैं। उसका दूसरा नेम है Universal product code, UPC। ये कोड बेसिकली प्रोडक्ट के बारे में कुछ इंफॉर्मेशंस को रिप्रेजेंट करता है। प्रोडक्ट का नेम, उसकी मैन्युफैक्चर कंपनी का नेम और इस तरह की चंद और मालूमात इस कोड के अंदर सेव होती हैं। और ये कोड रीड किया जाता है आपके barcode reader की मदद से, जो कि एक हमारे पास क्या है, एक स्कैनिंग डिवाइस है। अगर आप डिफरेंट शॉपिंग मॉल्स में जाएं तो आप लोगों ने देखा होगा कि काउंटर के ऊपर एक शख्स, उसके हाथ में barcode reader होता है और वो आपकी प्रोडक्ट को स्कैन करते हुए आपका बिल जनरेट करता है। तो ये हमारे पास काफ़ी बेनिफिट प्रोवाइड करता है कि हमें मैनुअली बिल तैयार नहीं करना पड़ता, हम barcode की मदद से इस कोड को जस्ट क्या करते हैं, स्कैन करते हैं और आपका जो बिल है वो तैयार कर लिया जाता है। Barcode करता क्या है, barcode इस कोड को, UPC को रीड करता है और इसे कन्वर्ट कर देता है डिजिटल फॉर्म के अंदर। और फिर वो जो डिजिटल फॉर्म है वो किसे सेंड कर दी जाती है, वो आपके कंप्यूटर को सेंड कर दी जाती है। कंप्यूटर क्या करता है, उसे रीड कर लेता है, उसे अपने मेमोरी के अंदर सेव कर लेता है। तो ये बेसिकली क्या है, पूरी प्रोसेस थी आपके पास barcode reader की, जो कि क्या है हमारे पास एक स्कैनिंग डिवाइस है या source data entry device है।